सिमरन, जा, जाकर आरती की थाल ले आ। हाँ माँ, अभी लाई। आओ बहू, मेरी पोती के साथ गृह प्रवेश करो। ये लो माँ। भाभी, लाओ गुड़िया को मुझे दो। अभी रुक तो, पहले बहू और धीरज को गुड़िया के साथ गृह प्रवेश करने दे, फिर गोदी में ले लेना। जीती रहो पूर्णिमा बहू, आज तुमने घर को एक पोती नहीं लक्ष्मी दी है, लक्ष्मी। सदा खुश रहो। पूर्णिमा और धीरज की शादी एक साल पहले ही हुई थी। पूर्णिमा आज एक बेटी की माँ बनी थी और हॉस्पिटल से घर आई थी। पूर्णिमा की सास पुष्पा देवी आज बहुत खुश थी। कितने सालों बाद घर में बच्चे के आने से रौनक लग जाएगी।
माँ, मुझे आज रात की फ्लाइट से ही ऑफिस के काम से जाना है, दो तीन दिन का काम है, मैं लौट आऊंगा।
अच्छा अच्छा, चल कोई बात नहीं, काम तो जरूरी है। जाओ पूर्णिमा बहू, गुड़िया को कमरे में ले जाओ और तुम भी थोड़ी देर आराम कर लो, मैं तुम्हारे लिए खाना वहीं भिजवा दूंगी। पूर्णिमा धीरज के साथ कमरे में आ जाती है और गुड़िया को सुलाने लगती है। धीरज, क्या जाना जरूरी है? अभी तो मैं हॉस्पिटल से आई हूँ, तुम थोड़ी देर भी गुड़िया के पास नहीं रुके और आज रात को जा भी रहे हो।
अरे यार, मेरा जाना बहुत जरूरी है, तुम टेंशन क्यों ले रही हो? मैं परसों रात तक वापस आ जाऊंगा ना। और वैसे भी राहुल आ रहा है, वो तो तुमसे आज तक मिला भी नहीं है। राहुल की आज रात की फ्लाइट है, वो कल सुबह तक आ जाएगा। और जब से उसने गुड़िया के जन्म की खबर सुनी है, वो तो अपनी भतीजी से मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड है। वो भी आ जाएगा तो हम सब मिलकर एक ग्रैंड पार्टी करेंगे।
राहुल धीरज का छोटा भाई जो कि कैलिफोर्निया में जॉब करता है। धीरज और पूर्णिमा की शादी के समय वो नहीं आ पाया था क्योंकि उसे ऑफिस से छुट्टी मिलना बहुत मुश्किल हो रहा था। इस कारण राहुल थोड़ा उदास भी हो गया था, पर अब उसे छह महीने की छुट्टियां मिली थी, इसलिए वो वापस आ रहा था। घर में खुशी का माहौल था, सब बहुत खुश थे। हंसते हंसते धीरज की माँ, बहन और पत्नी पूर्णिमा उसे विदा करते हैं, पर धीरज को नहीं पता था कि वो उन सबसे आखिरी बार मिल रहा है। धीरज जिस फ्लाइट में बैठा था वो फ्लाइट रास्ते में क्रैश हो गई और बहुत से यात्री मारे गए, जिनमें धीरज भी था। राहुल जब लौटा तो वो नहीं जानता था कि वो अपने भाई से कभी नहीं मिल पाएगा। धीरज इस दुनिया से जा चुका था। कल तक जो खुशी का माहौल था आज वो मातम का माहौल बन गया था।
माँ, धीरज भैया को गया आज एक हफ्ता बीत चुका है, आपने ढंग से कुछ भी नहीं खाया। अगर ठीक से खाना नहीं खाओगे तो दवाई कैसे लोगे?
राहुल भैया, पूर्णिमा भाभी ने भी कुछ नहीं खाया है। जबरदस्ती उन्हें कुछ खाने को देती हूँ तो एक निवाला ही खाती हैं और रोने लगती हैं। राहुल पूर्णिमा के कमरे में जाता है। उस समय गुड़िया रो रही थी। राहुल गुड़िया को गोदी में ले लेता है और चुप कराने लगता है।
अरे, हमारी गुड़िया रानी क्यों रो रही है? चलो मैं थोड़ी देर तुम्हें बाहर आंगन में घुमा लाता हूँ।
अरे आप रहने दीजिए, बेकार में परेशान होंगे, मैं इसे सुला देती हूँ।
ओके, ये लो जाओ, मम्मी के पास जाओ। वैसे मेरी आपसे ज़्यादा बात नहीं हुई, पर अगर आप भूखे रहोगे तो आपकी तबीयत खराब हो जाएगी और आपको गुड़िया के साथ साथ इस घर को भी संभालना है। सिमरन आपके लिए खाना ला रही है, थोड़ा सा खा लेना।
नहीं, मुझे भूख नहीं है। अच्छा ठीक है भाभी, मत खाओ, फिर हम में से कोई भी नहीं खाएगा। राहुल और सिमरन किसी तरह समझा बुझाकर पूर्णिमा को खाना खिला देते हैं। धीरज को गए पाँच महीने बीत चुके थे। एक दिन पुष्पा देवी की बड़ी बहन आशा देवी मिलने के लिए आती है। अरे तेरा दिमाग खराब है क्या पुष्पा? सारी ज़िंदगी अपनी विधवा बहू और उसकी बेटी को पालने की ज़िम्मेदारी तू क्यों अपने सिर ले रही है? अभी तुझे सिमरन और राहुल की भी शादी करनी है। अब इसका तेरे घर में क्या काम? अगर तू इसे अपने घर में रखेगी तो आगे चलकर बेटी की सारी ज़िम्मेदारी का खर्चा तेरे सिर पर आ जाएगा। मैं तो कहती हूँ इसे इसके मायके भेज दे। अपने आप दोनों माँ बेटी की ज़िम्मेदारी उसके माँ बाप उठाएँगे। शायद तुम ठीक कह रही हो दीदी, मैंने ये बात तो सोची ही नहीं। बहाने से कल इसे अपनी माँ के घर भेज देती हूँ, फिर किसी को लिवाने नहीं भेजूँगी तो अपने आप समझ जाएँगे। पुष्पा देवी की बड़ी बहन आशा देवी कान भरकर जा चुकी थी। अगले ही दिन पुष्पा देवी ने पूर्णिमा को अपने मायके जाने के लिए कहा, बहू, धीरज को गए पाँच महीने हो गए हैं, तुम अपने माँ पापा से मिलने भी नहीं गई हो, कुछ दिन के लिए अपने मायके रह आओ, तुम्हारा थोड़ा मन बदल जाएगा। गुड़िया भी अपने नाना नानी के पास रहने नहीं गई। ठीक है माँ जी, मैं कल ही चली जाऊँगी।
पर माँ, कुछ दिन बाद तो new year है। मैं सोच रहा था गुड़िया का पहला naya saal है तो हम घर पर कुछ कर लेते।
अरे काहे का naya saal बेटा, जाने दे, कुछ दिन अपनी माँ के घर पर रहने। राहुल चुप हो जाता है, सिमरन भी कुछ नहीं बोल सकी। अगले दिन पूर्णिमा गुड़िया को लेकर अपने मायके चली जाती है। पूर्णिमा को गए एक हफ़्ता बीत चुका था और अगले दिन naya saal था। सिमरन राहुल से बोली, राहुल भैया, पूर्णिमा भाभी को गए एक हफ़्ता हो गया है, गुड़िया की बहुत याद आ रही है। पूर्णिमा भाभी को वापस बुला ले क्या? नए साल पर गुड़िया और पूर्णिमा भाभी हमारे साथ होंगी तो भैया की कमी महसूस नहीं होगी।
कह तो तुम ठीक रही हो सिमरन, मैं एक बार माँ से बात करता हूँ, तुम यहीं रुको।
राहुल पूर्णिमा और गुड़िया को वापस लाने के लिए बात करने जाता है, पर वो अपनी माँ को फ़ोन पर बात करते देख बाहर ही रुक गया। अरे दीदी, तुम चिंता मत करो, मैंने उस मुसीबत को मायके भेज दिया है। अब वो दोनों माँ बेटी इस घर में वापस कभी नहीं आएँगी। मैंने फ़ोन पर उसके माँ बाप को कह दिया है कि अब हम पूर्णिमा और उसकी बेटी का बोझ नहीं उठा सकते। जब तक धीरज था, तब तक ही उनसे हमारा नाता था। अब हम क्यों खर्चा उठाएँ? अपनी माँ की बात सुनकर राहुल चौंक जाता है। उसका मन दुख से भर जाता है और वो उसी पल पूर्णिमा के घर पहुँचता है।
आंटी जी, मुझे पूर्णिमा से मिलना है, अभी और इसी वक्त।
अरे राहुल, तुम और इस समय?
पूर्णिमा, माँ का फ़ोन आया था ना, इसीलिए तुमने मुझे फ़ोन पर घर आने के लिए मना कर दिया। सच सच बताओ, माँ ने तुम्हें घर आने के लिए मना किया है ना?
राहुल, माँ जी सही तो कह रही हैं, जब तक धीरज थे तब तक मेरा नाता उस घर से था। अब मैं उनकी विधवा हूँ, मेरा उस घर से कोई नाता नहीं है। वैसे भी मैंने नौकरी के लिए अप्लाई कर दिया है। मैं यहाँ रहकर अपनी बेटी को पाल पोस लूँगी। मुझे जीवन में और कुछ नहीं चाहिए, बस अपनी बेटी को पढ़ा लिखा कर बड़ा कर दूँ। अब तो बस यही मेरा सपना है।
क्यों पूर्णिमा? तुम्हें अपनी ज़िंदगी जीने का हक क्यों नहीं है? तुम भी अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत कर सकती हो। तुम्हें पता है, धीरज भैया की आत्मा को बिल्कुल भी शांति नहीं मिलेगी। अगर वो तुम्हें ऐसे दुख में देखेंगे, इस नए साल पर नए जीवन की शुरुआत करो। तुम्हें मुझ पर भरोसा है ना? तो चलो मेरे साथ। अंकल, आंटी जी, आप भी मेरे साथ चलिए।
राहुल गुड़िया को गोद में ले लेता है और पूर्णिमा और उसके मम्मी पापा को मंदिर ले जाता है।
पूर्णिमा, आज से मैं भगवान को साक्षी मानकर तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मैं गुड़िया को पिता का नाम देना चाहता हूँ। मेरे होते हुए तुम्हें और गुड़िया को घर से दूर रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हारा हमारे घर से हमेशा नाता था और आगे भी रहेगा। गुड़िया अपने पापा के घर में ही रहेगी।
राहुल, तुम ये क्या कह रहे हो?
पूर्णिमा, क्या तुम नहीं चाहती कि गुड़िया को अपने पिता का प्यार मिले और धीरज भैया की आत्मा को शांति मिले?
राहुल की बातें सुनकर पूर्णिमा और उसके माता पिता की आँखों में आँसू आ जाते हैं। आज गुड़िया को अपने माता पिता दोनों मिल गए थे। राहुल पूर्णिमा को लेकर घर पहुँचता है, पर पुष्पा देवी जब पूर्णिमा के गले में वरमाला और मांग में सिंदूर देखती हैं तो वो गुस्से से चिल्लाने लगती है। राहुल, तुझे जरा सी भी शर्म नहीं आई? तू पूर्णिमा से शादी करके घर आ गया। तू जानता भी है ये तेरे बड़े भाई की विधवा है।
हाँ मैं जानता हूँ माँ, भैया के इस दुनिया से जाने में पूर्णिमा की कोई गलती नहीं है। और फिर गुड़िया की इसमें क्या गलती है कि पैदा होते ही उसके पिता का साया उसके सिर से उठ गया। माँ, एक बार पूर्णिमा और गुड़िया की तरफ़ देखो तो सही, ये दोनों आपके अपने हैं। अगर धीरज भैया ज़िंदा होते तो क्या आप इनके साथ ऐसा सलूक करती जो आज करने जा रही थी? माँ, गुड़िया आपका अपना खून है, गुड़िया धीरज भैया की बेटी है।
तभी गुड़िया रोने लगती है। पुष्पा देवी की आँखों से आँसू छलक आते हैं। जाने अनजाने अपनी बड़ी बहन की बातों में आकर पुष्पा देवी जो अनर्थ करने जा रही थी, उसका उन्हें बहुत पछतावा था और आगे बढ़कर अपने बेटा बहू और पोती को गले से लगा लेती हैं। सिमरन भी अपनी भाभी और गुड़िया को पाकर बहुत खुश थी। गुड़िया को अपना परिवार मिल गया था। पूर्णिमा और उसकी बेटी के सूने जीवन में naya saal फिर से नई खुशियाँ, नए रंग बिखेर देता है। उर्मिला की तीन बहुएँ थी, जहाँ उसकी दो बहू बेहद अमीर घर से ताल्लुकात रखती थी, वहीं एक बहू बेहद गरीब घर से थी, जिस कारण न सिर्फ़ उन्हें सास की बल्कि दोनों अमीर बहुओं के ताने भी सुनने पड़ते थे। रोज़ाना की तरह गरीब बहू रसोई घर के कामों में जुटी हुई थी। सोनल बहू, अरे ओ सोनल बहू, अरे ओ सोनल की बच्ची कहाँ मर गई? आई माँ जी, हाथों में चाय लिए हुए सोनल हॉल में आती है। ये लीजिए माँ जी चाय। क्यों रे मेरी गरीब बहू, चाय बना रही थी या बीरबल की खिचड़ी? इतना वक्त लगता है।
माँ जी, अब घर बाहर का सारा काम भी तो इतना है कि दिन भर कठपुतली की तरह नाचना पड़ता है। <laughs> अरे मेरे जमाने में तो एक अकेली लुगाई घर भर का काम नाच नाच के कर देती थी और तुझे काम करने में दिक्कत हो रही है। मेरी दोनों बहुरानियों के लिए चाय क्या तेरा बाप लाएगा? माँ जी, दोनों देवरानी भी अब अपना हाथ पांव चला सकती हैं। क्यों, तेरे हाथ पांव में घुन लगा है? चुपचाप जाओ और चाय लेकर आ। जी माँ जी। सास की बात सुनकर सोनल रसोई घर आती है। जाने सासू माँ मेरे साथ ही ऐसा बुरा बर्ताव क्यों करती हैं? ऐसा जान पड़ता है मैं इस घर की बहू नहीं बल्कि बाई हूँ। आजकल के दौर में लोग उनसे भी बेरुखी से पेश नहीं आते होंगे। जाने ये दो रिहायशी तितलियां ऐसी कौन सी पट्टी पढ़ाती है माँ जी को, जो माँ जी इनका तो गुणगान करती हैं और हमारी गरीबी की हंसी उड़ाने का एक मौका भी नहीं छोड़ती। खैर, यूं दिल ही दिल कुढ़ने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि हम गरीबों को तो पूछने वाला कोई नहीं होता। गरीब बहू की बेबसी उसकी बातों से साफ जाहिर हो रही थी। जहां गरीब बहू की दशा नौकरानी से भी बदतर थी, वहीं दो बहुएं छोटी होने के बावजूद सारा दिन बस हुक्म चलाती। समय के साथ सर्दियों का आगमन हो जाता है। हॉल में बैठी उर्मिला की दोनों अमीर बहुएं कहती हैं, सासू माँ, सर्दियां आ चुकी हैं। आप तो जानती हैं कि सर्दियों को लेकर मेरे कितने शौक हैं, इसलिए मैंने डैडी से कहकर चारों के लिए न्यू हीटर मंगवाए हैं ताकि हम चारों ठंड से बच सके। माँ जी, कल ही मैंने भी सर्दियों की खूब सारी शॉपिंग की है। ये देखिए, खास आपके लिए पश्मीना की शॉल लाई हूँ। तोहफे देना क्या तुम दोनों बहुओं को ही आता है? मैंने भी तुम दोनों के लिए नई रजाई बनवाई है। माँ जी, इसकी क्या जरूरत थी? अरे जरूरत कैसे ना थी, तुम्हारे कमरे की रजाई पतली हो चली है। मैं नहीं चाहती कि मेरी बहुएं रात भर ठंड से ठिठुरती रहें, इसीलिए मैंने बिना देरी करे रजाई बनवा दी। और फिर तुम्हारी सास के पास पैसों की कमी है क्या? तभी सोनल उर्मिला से कहती है, माँ जी, जब आपने देवरानी जी के लिए रजाई बनवाई है तो लगे हाथ मेरे लिए भी रजाई बनवा देती। समाचार में सुनने को आ रहा है कि इस साल रिकॉर्ड तोड़ सर्दी पड़ने वाली है। ऐसे में मैं इतने दुबले पतले कंबल से कैसे काम चलाऊंगी? <laughs> क्यों रे मेरी गरीब बहू, उर्मिला के पास क्या पैसों के पेड़ लगे हैं? अभी मेरा हाथ तंग है, जब कभी पैसे होंगे तब देखा जाएगा। मगर माँ जी, कुछ देर पहले तो आप कह रही थी कि आपके पास पैसा ही पैसा है। उर्मिला का गुस्सा देखकर दोनों अमीर बहुएं मौके का फायदा उठाते हुए फूट डालना शुरू कर देती हैं। इसका मतलब हमारी ये गरीब जेठानी आंखें गड़ाए बैठी रहती हैं। बात बात पर हमसे बराबरी करना जरूरी है क्या जेठानी जी? उर्वशी, तुम कोई सेलिब्रिटी नहीं हो जो मैं तुम्हारी कोई देखा देखी करूंगी। देख लीजिए माँ जी, हमारी ये गरीब जेठानी जी कहाँ का गुस्सा कहाँ उतार रही हैं।
एकदम खरा बोल रही है तान्या बहू तू। चौका बर्तन करने में मेरी गरीब बहू के हाथ जवाब दे जाते हैं, मगर बोलते वक्त जबान गज भर की हो जाती है। ऐसा कहकर उर्मिला चली जाती है और तान्या कहती है, हमारी सासू माँ की गरीब बहू, तुम चाहे कितने भी पापड़ बेल लो, लेकिन तुम हमारी जगह कभी नहीं ले सकती। हमारी किस्मत कोहिनूर हीरे जैसी है और तुम उस गरीब गलीचे के समान हो जिसे देखकर लोग नाक सिकोड़ते हैं। ऐसे ही कई सप्ताह बीत जाते हैं जिसके साथ बेतहाशा सर्दियां बढ़ जाती हैं, जहां एक ओर अमीर बहुएं गद्देदार बिछौने पर भारी भरकम रजाई में मजे से सो रही थी, वहीं बेचारी गरीब बहू को सर्दी की सारी रात उस पतले दुबले कंबल में काटनी पड़ती है। अगले दिन सुबह होते ही सोनल फिर से घर के काम में जुट जाती है। इसके बाद जैसे ही वो बर्तन धोने के लिए किचन में जाती है तो ठंडे पानी से उसके हाथ कांपने लगते हैं, जिसके बाद वो अपनी सास के कमरे में जाती है, जहां पर उर्मिला रूम हीटर लगाए रजाई के अंदर बैठी होती है। तभी उर्मिला सोनल से कहती है, अरे बहू, इधर उधर क्या देख रही है? मेरे कमरे में चोरी करने का इरादा है क्या? माँ जी, मैं तो पानी गर्म करने की मशीन ढूंढ रही थी। सर्दियां बहुत बढ़ गई हैं, किचन के नल से बहुत ठंडा पानी आ रहा है, ठंडे पानी से हाथ जमने को हो रहे हैं। अच्छा, तो अब महारानी को बर्तन धोने के लिए गर्म पानी चाहिए। बिजली का बिल क्या तेरा बाप भरेगा? कोई मशीन नहीं मिलेगी, जल्दी से काम चोरी छोड़ और बर्तन धोने लग जा। इसके बाद खरी खोटी सुनाकर उर्मिला फिर से अपना पल्ला झाड़ लेती है और बेचारी गरीब बहू कड़ाके की ठंड में भी ठंडे पानी से ही काम करके गुजारा करती है। ना तो सोनल के पास स्वेटर होता है और ना ही शॉल। इसके बावजूद भी उर्मिला सोनल को ही बाजार सब्जी लेने भेजती है। लेकिन एक दिन उर्मिला की तबीयत खराब हो जाती है। उसके कराहने की आवाज सुनकर गरीब बहू जल्दी उसके कमरे में जाती है और कहती है, माँ जी क्या हुआ, आप ठीक तो हैं? अरे आपको तो बहुत तेज बुखार है। माँ जी मैं अभी आती हूँ। इसके बाद सोनल किचन में जाकर काढ़ा बनाकर लाती है और उर्मिला को पीने के लिए देती है। साथ ही उर्मिला के सर पर ठंडे पानी की पट्टियां रखना शुरू करती है। सोनल कभी उसके हाथ दबाती तो कभी उसके पैर। सारी रात बेचारी सोनल बिना झपकी लिए अपनी सास की सेवा पानी में लगी रहती है। अगले दिन दोनों बहुएं अपनी सास के कमरे में आती हैं। गुड मॉर्निंग सासू माँ। गुड मॉर्निंग सासू माँ। क्या हुआ, आपका मुंह मरीजों जैसा क्यों लग रहा है? माँ जी की तबीयत कल रात से बहुत खराब थी, उन्हें तेज बुखार था। उर्वशी चलो यहाँ से, कहीं हमें भी फ्लू न लग जाए। इसके बाद वो दोनों अमीर बहुएं वहां से चली जाती हैं और उर्मिला उनकी सारी बहानेबाजी समझ जाती है। मुझे तो लगा था तुम दोनों यहाँ मेरा हालचाल पूछने आई हो, मगर तुमने अपने तेवर दिखाई दिए। सोनल मुझे माफ कर दो, मैंने हमेशा तुम्हें गलत समझा और तुम्हारी गरीबी की हंसी उड़ाई। शायद इसी कारण भगवान ने मुझे ऐसा भुगतान दिया है। माँ जी, बीती बातों को याद करके दुखी मत होइए, जो हुआ उसे भूल जाइए।
सास का बर्ताव देखकर तान्या और उर्वशी का सर शर्म के मारे झुक जाता है और वो कहती हैं, जेठानी जी, हमें माफ़ कर दीजिए, हमने आपको ताने दिए, आपकी गरीबी का मज़ाक उड़ाया। जेठानी जी, हम दोनों को माफ़ कर दीजिए। ऐसा मत कहो, मैंने हमेशा तुम्हें अपनी बहनें माना है। फिर वो तीनों आपस में गले लग जाती हैं और इसके बाद सारा काम मिलजुल कर करती हैं।